ये आपका आज का संपादकीय पाठ है और संपादकीय पाठ आपको प्रीलिम्स में, मुख्य परीक्षा में, इंटरव्यू में हर जगह मदद पहुंचाते हैं और यहाँ से एक सामान्य जानकारी भी आप लोगों को मिलती है। तिब्बत की आवाज बने भारत। एक समय हुआ करता था कि तिब्बत आजाद हुआ करता था। बाद में आप देखते हैं कि चाइना ने, हमारा पड़ोसी जो चाइना है ना, इसने कब्जा कर लिया था। देखिए इस बात, इस क्षेत्र की बात हो रही है। लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, पांच राज्यों की सीमा हमारी लगती है किससे? चाइना से। ये तिब्बत आपको देखने को मिलता है। तो अमेरिकी सांसदों का एक दल जिस तरह दलाई लामा से धर्मशाला आकर मिला वह इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इस दल के सांसदों ने नैन्सी पेलोसी भी थी और उन्होंने अमेरिकी संसद में रिसॉल्व तिब्बत एक्ट का विधेयक रखा है और इसमें तिब्बत समस्या के समाधान के लिए चीन पर दबाव डालने की सिफारिश है और इस विधेयक पर अमेरिकी राष्ट्रपति के हस्ताक्षर हो जाने से चीन पर तिब्बतियों से बातचीत करने का दबाव बनाने की अमेरिकी गंभीरता झलकेगी और इसका प्रभाव दुनिया के अनेक देशों पर भी पड़ सकेगा और इन देशों में सबसे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है भारत। उल्लेखनीय है कि केवल यह नहीं नहीं कि भारत ने अमेरिकी सांसदों के दल को धर्मशाला आकर दलाई लामा से मुलाकात करने की अनुमति दी, बल्कि बल्कि इस दल से प्रधानमंत्री मोदी ने भी भेंट की है। और डोकलाम, या आप देखेंगे डोकलाम और गलवान घाटी पर भारत चीन तनाव के संदर्भ में भी इसका स्पष्ट संकेत है। और यदि भारत भी कूटनीति में चीन की तरह यथार्थवादी कदम उठाए तो आपसी संबंध सुधार की संभावना बढ़ेगी। केवल सदिच्छा और सांकेतिक बातों से भारत को आज तक कुछ लाभ नहीं हुआ है। और वस्तुतः तिब्बत ही भारत चीन संबंधों के बीच की कड़ी है और इसकी अनदेखी अनदेखी से आपसी विश्वास नहीं बन सकेगा। अब आप सोचिए, अगर तिब्बत आजाद होता तो हमारी सीमा चाइना से लगती ही ना। देखिए लद्दाख में हमारा जो झड़प हुई थी ना, और यहाँ आप देखते हैं कि कब्जा करके बैठा हुआ है अक्साई चीन पर, वो अक्साई, तो यहाँ वो आता ही नहीं। सोच सकते हैं आप क्या स्थिति रहती है फिर। और यहाँ स्मरणीय है कि बीजिंग में उन्नीस सौ चौवन में हुआ पंचशील समझौता भारत तिब्बत पर ही था और इस समझौते का शीर्षक ही चीन के तिब्बत क्षेत्र और भारत के बीच व्यापार और संबंधों के बारे में। छह अनुच्छेदों के इस संक्षिप्त समझौते में कुल में नौ बार तिब्बत का नाम आया है और इसमें से पांच अनुच्छेदों में केवल इसके वर्णन है कि भारत तिब्बत संबंध पूर्ववत चलते रहेंगे। ऐतिहासिक दृष्टि से 150 साल 150 साल कुछ नहीं होते हैं। उन्नीस सौ इक्यावन तक तिब्बत स्वतंत्र देश था। मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में दिल्ली में एशियन रिलेशंस कॉन्फ्रेंस में तिब्बत और चीन दोनों ने स्वतंत्र देशों की तहत हिस्सा लिया था। 1914 में शिमला में चीन, तिब्बत और भारत ने आपसी सम, सीमांकन समझौता भी किया था। यदि चीन 1890 के दस्तावेजों का हवाला देकर डोकलाम को अपना बताता है तो 1914 के दस्तावेज के अनुसार तिब्बत भी स्वतंत्र देश है। और ऐसे तत्व उठाकर ही भारत, चीन और तिब्बत तीनों के बीच पहले की तरह पहले की तरह आप देखेंगे कि परस्परता का संबंध बनने का मार्ग मिल सकता है। यह ठीक है कि उन्नीस सौ उनचास में भारत से भूल हुई जब उसने चीनी कम्युनिस्ट को तिब्बत हड़पने दिया और उसके एवज में चीन ने भारत और तिब्बत को संतुष्ट करने के लिए पंचशील का उपाय किया। और उसका सार यही था कि तिब्बत और भारत के सांस्कृतिक, व्यापारिक और सामाजिक संबंध पहले जैसे चलते रहेंगे, बिना किसी पासपोर्ट, वीजा या फिर या फिर परमिट आदि के। यह ऐतिहासिक सत्य है कि भारत और तिब्बत के संबंध सदियों से खुले और पारस्परिक थे और जिसमें आप देखिए चीन का कोई अवरोध ना था। जब चीन ने, चीनी नेता पंचशील समझौते का हवाला देते हैं तो भारतीय नेताओं को कहना चाहिए कि उसके अनुच्छेद दो और पाँच के अनुच्छेद तिब्बती एवं भारतीय तीर्थयात्रियों की बेरोक टोक यात्राएँ पुनर्स्थापित की जाएँ। और वस्तुतः न्याय और व्यवहारिकता दोनों का तकाजा है कि पंचशील समझौते के सभी छह अनुच्छेद लागू किए जाएँ, अन्यथा तिब्बत और उसकी सह, उसकी सहायता के लिए भारत समेत दुनिया के अन्य उदार देश उसी तरह स्वतंत्र हैं जैसे अन्य देश किसी पीड़ित देश की मदद के लिए होते हैं। और निर्मल निर्मल बर्मा से तिब्बत को संसार का अंतिम उपनिवेश बनाया था और भारत और तिब्बत को अपनी साझी चिंताओं और सांस्कृतिक जरूरतों पर बोलने का पूरा अधिकार है और यही पूरे मामले को सुलझाने का सूत्र है। पर अधिकांश नेता और बुद्धिजीवी तिब्बत रीजन ऑफ़ चाइना की शब्दावली में सदैव चाइना पकड़ते हैं और तिब्बत भूल जाते हैं। वास्तव में होना उल्टा चाहिए, सदैव तिब्बत का नाम लें और चीन को टो, टोकें। भारत का पड़ोसी पहले तिब्बत है और उसके बाद पार चीन है। पंचशील समझौता होने पर कई पत्र पत्रिकाओं में खबर का शीर्षक था कि भारत तिब्बत समझौता, और इसके दो तीन दशक बाद भी दुनिया भर के नक्शों में तिब्बत अलग देश ही रहा। और आप देखिए दुर्भाग्यवश भारतीय बुद्धिजीवी और नेता कई गंभीर चीजों का नाम लेते हैं पर उसके अर्थ पर ध्यान नहीं देते हैं, जबकि चीन यथार्थवादी होने के कारण तिब्बत और भारत दोनों के अधिकार से अवगत अवगत है, इसलिए वह दलाई लामा पर सावधान रहता है और उनसे देशी विदेशी नेताओं के मिलने जुलने का विरोध क्या विरोध करता है, जबकि भारत अपने कर्तव्य से चूक जाता जाता है। और आप देखेंगे कि यह विचित्र है, जिस तिब्बत को लेकर चीन का तिब्बत को लेकर भारत का समझौता बीजिंग से हुआ था, उस तिब्बत की बात भारत ही नहीं करता है।
और इसमें आप देखेंगे कि चीन द्वारा तिब्बत पर हमले के बाद संपूर्ण विश्व ने पहले भारत की ओर ही देखा था, क्योंकि उससे सर्वाधिक प्रभावित होने वाला आप देखते हैं कि देश देश भारत था। भारत द्वारा चीन का समर्थन करते रहने से ही दुनिया चुप रही, वरना आप तब तक कम्युनिस्ट चीन महाशक्ति क्या मान्यता प्राप्त देश तक नहीं था। संयुक्त राष्ट्र में भी 1971 तक फारमोसा ताइवान को मान्यता थी। अमेरिका ने 1978 तक कम्युनिस्ट चीन से कूटनीतिक संबंध तक नहीं बनाए थे। और यदि तिब्बत पर भारत आवाज उठाता तो चीन मनमानी नहीं कर सकता था। वह भूल सुधारना भारत का अनिवार्य कर्तव्य है और उस पर आप देखिए चुप्पी रखने से भारत की हानि होती है। यदि भारत से सहजता से तिब्बत का मुद्दा उठाया होता तो चीन को भारत के साथ सद्भाव बनाने की चिंता होती और तिब्बत की स्थिति भी सुधरती है। अभी तिब्बत सा असहाय लगता है, पर यदि भारत ने इसे विश्व मंच पर उठा दिया तो ऐसा नहीं रहेगा। और चीनी सत्ता ने अपने देश में तानाशाही को और औज, को औजार बनाया है, तो अभिव्यक्ति स्वतंत्रता भारत का साधन बन सकता है। और आप देखते हैं कि इसमें तिब्बतियों को वैचारिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक अभियान चलाने में सहायता देना भारत के हाथ में है। ऐसा ना करना स्वयं भारत को की नैतिक प्रतिज्ञा के विरुद्ध है। और विविध सामाजिक, सांस्कृतिक संगठन, गैर राजनीतिक लोग भी तिब्बत पर आवाज उठा सकते हैं। भारत चीन संबंध और तिब्बत की स्वायत्तता का आपस में जुड़ाव है। वर्तमान स्थिति स्थायी नहीं है, क्योंकि किसी भी नए घटनाक्रम से हालात बदल सकते हैं। अतः सभी को अपना धर्म निभाना चाहिए और इससे ही वांछित बदलाव हो बदलाव होते हैं। लेखक राजनीतिक राजनीति शास्त्र के प्रोफेसर हैं, इनका नाम है शंकर शरण। इनके द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। आप लोग क्या सोचते हैं? अपनी राय आप लोग इस तरह के टॉपिक पर जरूर दिया करिएगा, ठीक है। हार कर भी खुशी मनाती कांग्रेस। कांग्रेस को भाजपा की सीटें घटने पर आनंदित होने के बजाय अपनी हार का मूल्यांकन करना चाहिए। राजनीति की बातें हो रही हैं और यही समझ में नहीं आ रहा है कौन जीता कौन हारा, क्योंकि दोनों खुश हैं। वो तीसरी बार सत्ता में आने के और कांग्रेस को सीटें बढ़ने के। चलिए अच्छी बात है, पढ़ना हो तो पढ़ सकते हैं। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर उपलब्ध करा देंगे, तो वहां से जाकर डाउनलोड भी कर सकते हैं आप लोग। जीवन जीने का ढंग। यदि कोई व्यक्ति कलात्मक ढंग से जीता है तो उसका जीवन बहुत सार्थक और सफल बन जाता है। यदि वह जीवन जीने की कला को नहीं जानता तो उसका जीवन नीरस, बोझिल और निरर्थक हो जाता है। इसके लिए आवश्यक है कि जीवन में सकारात्मक सोच रखना, जीवन के प्रति हर क्षण जागरूक होना। याद रखें कि दुनिया में सिर्फ दो ही व्यक्ति संपूर्ण हैं, एक मर चुका है, दूसरा अभी पैदा नहीं हुआ है। प्रसिद्धि एवं धन उस समुद्री जल के समान है, जितना ज्यादा हम पीते हैं उतना ही प्यासे होते जाते हैं। जीवन में जितनी अपेक्षाएं बढ़ती हैं उतने ही दुख भी बढ़ते जाते हैं।
और हम सब जीवन में कुछ बड़ा करना चाहते हैं, कुछ ऐसा जिससे अलग पहचान बन सके, यह चाहते सब हैं, पर कामयाब बहुत कम ही हो पाते हैं। और आप देखिए, कारण है कि हम खुद को पूरी तरह अपने काम में डुबो नहीं पाते हैं। हम यह नहीं जानते हैं कि हम क्या बन सकते हैं। कुछ बड़ा करने के लिए ज़रूरी है कि हम ध्यान भटकाने वाले वाली चीज़ों से दूर रहें और इसके लिए अपने लक्ष्य पर ध्यान होना बेहद ज़रूरी है। जीवन में अच्छा या बुरा सब कुछ घटित होता रहता है। मूल बात यह है कि आप क्या सोचते रहे हैं। अपने सोच के अलावा किसी और चीज़ पर हमारा काबू भी नहीं होता है। हमारे ज़्यादातर दुख हमारी अपनी उम्मीदों से पैदा होते हैं। इनमें से इनमें से भी कई ज़मीन से ना जुड़कर ख्याली होती हैं। और आप देखिए, इसी कारण एक बार असफल होने पर हम दोबारा कोशिश नहीं करते हैं। और वर्तमान जीवन शैली के चलते हमारे जीवन में भागदौड़, अनचाही प्रतिस्पर्धा, हड़बड़ी आदि कई ऐसे नकारात्मक तत्व समा गए जो जीवन को कठिन बना रहे हैं। शरीर स्वस्थ रहे यह जीवन का पहला लक्ष्य है। दूसरा है मन स्वस्थ रहे, प्रसन्न रहे। तीसरा है भावनाएँ स्वस्थ रहे, निर्मल रहे, निषेधात्मक विचार ना आए, मैत्री और करुणा का विकास होता रहे। ये सब जीवन रूपी उद्यान को हरा भरा बनाने बनाने के लिए जरूरी है। अच्छा कॉलम लिखा जाता है, इंटरेस्ट इंटरेस्टिंग रहता है, दिलचस्प रहता है। अब आप कहोगे कि हिंदी इंग्लिश मत में कुछ मत बोला करिएगा क्योंकि हम लोग हिंदी मीडियम के हैं। तो बिल्कुल अनावश्यक आपत्ति। तो नई लोकसभा के गठन के बाद संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति जी, जी ने जो कुछ कहा उससे मोदी सरकार के एजेंडे की ही झलक मिलती है। देखिए, आपने देखा है कि अभी हाल ही में हमारे देश में लोकसभा के चुनाव हुए थे। 543 सीटें हैं लोकसभा में। लोकसभा सदस्य का चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। पहले 21 साल हुआ करती थी वोट देने की उम्र, फिर इसे घटाकर 18 साल कर दिया गया था इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा। ये चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत चुनाव आयोग की स्थापना की बात की गई है। और आप देखेंगे कि 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। 25 जनवरी को आप लोग मतदाता दिवस मनाते हैं। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। अशोक कुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। तो जब आप देखते हैं कि लोकसभा के सदस्य शपथ लेते हैं ना, उसके बाद जो बैठक होती है पहली, उसमें आप देखिए दोनों राज्यसभा और लोकसभा के सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करते हैं कौन? राष्ट्रपति। यह स्वाभाविक भी है क्योंकि ऐसे अवसरों पर राष्ट्रपति का अभिभाषण सरकार की रूपरेखा को ही रेखांकित करता है। भले ही प्रधानमंत्री मोदी गठबंधन सरकार का नेतृत्व कर रहे हों, लेकिन राष्ट्रपति के अभिभाषण से यही स्पष्ट होता है कि यह सरकार पहले की तरह ही कार्य करेगी और उन कामों को पूरा करने पर विशेष ध्यान देगी जिसका उल्लेख प्रधानमंत्री पिछले कुछ समय से लगातार करते आ रहे हैं। और इस सब के बाद भी वह इसकी अनदेखी नहीं कर सकते हैं कि अपने तीसरे कार्यकाल में उन्हें संसद के भीतर और बाहर विपक्ष के तीखे तेवरों का सामना करना पड़ेगा। और इसका एक बड़ा कारण उसके संख्या बल में वृद्धि होना है। संख्या बल में वृद्धि के चलते विपक्ष को जहां लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष का पद हासिल हुआ है, वहीं दूसरी ओर उसका मनोबल भी बढ़ा है। बीते तीन चार दिनों में संसद में आप देखते हैं कि जो कुछ हुआ है उससे विपक्ष उससे विपक्ष के बड़े मनोबल का ही पता चलता है। विपक्ष उत्साहित होना स्वाभाविक है, लेकिन उचित यह होगा कि वह विरोध के लिए विरोध वाले रवैये का परित्याग करें। इसके स्थान पर उसे रचनात्मक विरोध का परिचय देना चाहिए। दुर्भाग्य से फिलहाल इसके आसार कम ही हैं और इसका संकेत राष्ट्रपति के अभिभाषण के कुछ बिंदुओं पर विपक्षी नेताओं की अनावश्यक आपत्ति से मिलता है। और यह कोई नहीं, कोई नई अनोखी या गोपनीय बात नहीं है। राष्ट्रपति का अभिभाषण सरकार की ओर से तैयार किया जाता है। आखिर ऐसा, ऐसे में यह कहने का क्या मतलब है कि जिनका अभिभाषण तो सरकारी भाषण है, ऐसा तो होता ही है। और आपने देखा हमारी सरकार ने ये किया, हमारी सरकार की ये उपलब्धि है। राष्ट्रपति कह रही नहीं थी ना द्रौपदी मुर्मू, क्योंकि सभी काम आप देखें राष्ट्रपति के नाम से होते हैं, तो इसलिए वो कह रही थी। यह आश्चर्यजनक है कि विपक्ष ने राष्ट्रपति के अभिभाषण के उन बिंदुओं पर भी हंगामा किया जिसका कोई उचित नहीं था। जब राष्ट्रपति ने प्रतियोगी परीक्षाओं के प्रश्न पत्र लीक होने की समस्या पर दलगत राजनीति से ऊपर उठकर ठोस उपाय करने की जरूरत जताई तो विपक्ष को यह रास नहीं आई। क्या यह एक तथ्य नहीं है कि बीते पाँच वर्षों में केंद्रीय स्तर के साथ ही राज्य स्तर की भी अनेक प्रतियोगी परीक्षाओं के प्रश्न पत्र लीक हुए हैं? विपक्ष तब भी अप, आपे से बाहर होता ही होता हुआ दिखा जब राष्ट्रपति ने अपनी अभिभाषण में आपातकाल के काले कारनामों को याद किया। ये इंदिरा गांधी के समय की बात हो रही है, 1975 में जो राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था ना, तो उसी की। आखिर विपक्ष और विशेष रूप से कांग्रेस आपातकाल के जिक्र मात्र से क्यों भड़क जा रही है? कांग्रेस नेता आपातकाल का उल्लेख भर किए जाने से जिस तरह विदक रहे हैं, उससे तो वे यही साबित कर रहे हैं कि आप देखेंगे कि आपातकाल का स्मरण स्मरण किया जाना क्यों आवश्यक है। और आप देखेंगे कि यह हैरानी ही नहीं, चिंता का भी विषय है कि कांग्रेस को आपातकाल के स्मरण स्मरण पर भी आपत्ति, एक तरह से आप देखते हैं कि आपत्ति है। और बेहतर होगा कि सरकार का विरोध करते समय आप देखेंगे कि विपक्ष तनिक तार्किक रवैया अपना अपनाए। चलिए, अच्छा कॉल बढ़ानी होगी चौकसी। बिहार में पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई और पाकिस्तान पाकिस्तानी अपराधियों की बढ़ती गतिविधियां चिंताजनक हैं। गत दिवस पुलिस ने पटना से दो साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया और पश्चिम चंपारण के रहने वाले दो बदमाश पाकिस्तानी साइबर अपराधियों के संपर्क में थे। इन दोनों के अलावा राज्य के कई और युवक पाकिस्तानी अपराधियों के संपर्क में हो सकते हैं। संभव है कि आप देखेंगे इस संभव है कि जिस तरह सलमान खान पर हमला करने वाले पुलिस वाले युवक की गिरफ्तारी के बाद पश्चिमी चंपारण से ही गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के संपर्क में रहने वाला आधी दर्जन युवक को बिहार पुलिस ने हिरासत में लिया था। उसी तरह इन साइबर अपराधियों के स्थानीय संपर्क सूत्र को भी खंगाला जाना चाहिए। प्रदेश में साइबर अपराध के मामले लगातार बढ़ रहे हैं और प्रतिदिन आप देखेंगे नए नए मामले दर्ज हो रहे हैं। ये अपराधी कहीं से बैठकर लोगों को ठगी का शिकार बना लेते हैं और इनमें पाकिस्तानी मोबाइल नंबर का उपयोग अधिक हो रहा है। और इसके अलावा देश की सुरक्षा से जुड़ी दस्तावेजों को हनी ट्रैप के माध्यम से चुराने का मामला भी मामला भी आप देखते हैं कि पकड़ में आया है। कुछ दिन पहले मुजफ्फरपुर के कटरा निबंधन कार्यालय में कार्यरत एक लिपिक ने आईएसआई की महिला हैंडलर के हनी टैब में फंसकर उसे रक्षा से जुड़ा दस्तावेज उपलब्ध कराया था। रवि यहाँ लिपिक बनने से पहले चेन्नई की आवासी आवाडी स्थित रक्षा मंत्रालय के भारी वाहन कारखाने में क्लर्क था। कंप्यूटर ड्यूटी के दौरान मिलने वाली गोपनीय दस्तावेज वह आईएसआई एजेंट को बेच देता था। और इन्हीं सब मामलों को देखते हुए गृह मंत्रालय ने अलर्ट किया और ऐसे मामलों की सूची मांगी। बिहार में साइबर अपराधियों पर आप देखते हैं कि नकेल कसने के लिए साइबर थाने खोले गए। बिहार पुलिस की आर्थिक अपराध इकाई भी मामलों की निगरानी कर, करेगी, लेकिन आम लोगों को भी सजग एक तरह से आप देखते हैं कि रहना होगा। संदिग्ध गतिविधियों वाले लोगों की जानकारी पुलिस को तत्काल उपलब्ध करानी चाहिए। बिहार की अगर हम लोग बात करें, चलिए बिहार को एक बार देख लेते हैं। राज्य है बिहार, देखिए पटना इसकी राजधानी है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा आप देखिए नेपाल से लगती है। और राज्यों में अगर इसकी सीमा देखें तो उत्तर प्रदेश हो गया, झारखंड हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया। नीतीश कुमार यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और राजेंद्र अर्लेकर यहाँ के राज्यपाल हैं। और आप देखेंगे विधानसभा में 243 सीटें हैं, विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, लोकसभा में 40 सीटें हैं। चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है ये आपका। चलिए ये भी याद रखिएगा। भारत का पहला साहित्य शहर हाल ही में उत्तरी केरल में स्थित को, कोझिकोड को यूनेस्को द्वारा आधिकारिक तौर पर भारत का पहला साहित्य शहर सिटी ऑफ लिटरेचर घोषित किया गया। एक बार केरल को देख लीजिए थोड़ा आप। और देखिए इस तरह के जो संगठन है ना, इनके बारे में जरूर याद रखा करिएगा। देखिए ये केरल है, तिरुवनंतपुरम इसकी राजधानी, इसकी सीमा कर्नाटक तमिलनाडु से लगती है। किन के बारे में याद रखना है? और विधानसभा में यहाँ 140 सीटें हैं, राज्यसभा में 9 सीटें हैं, लोकसभा में बीस सीटें हैं। अड़तीस हज़ार आठ सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यूनेस्को है या और भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, उनके बारे में बात कर रहा हूँ मैं। यूनेस्को की अगर हम बात करें तो द किसकी बात हो रही? The United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. इसकी स्थापना आप देखिए सोलह नवंबर 1945 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में देखने को मिल जाएगा, ये भी याद रखिएगा। ये आप देखिए ब्रिटिश औपनिवेशिक का, काल में कालीकट के नाम से मशहूर कोझिकोड को साहित्य के शहर के रूप में मान्यता मिलना न केवल इसकी ऐतिहासिक विरासत का बल्कि इसके मजबूत साहित्यिक बुनियादी ढांचे पर ढांचे और पहलों का भी प्रमाण है। शहर में आप देखिए 500 से अधिक पुस्तकालय और 70 प्रकाशन गृह हैं जो सालाना 400 से 500 किताबें प्रकाशित करते हैं। ये संस्थान शहर के निवासियों के बीच साहित्य और ज्ञान के प्रति प्रेम को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। पुस्तकालयों और प्रकाशन गृहों के इतने विशाल नेटवर्क की मौजूदगी यह सुनिश्चित करती है कि साहित्यिक संसाधन व्यापक पाठकों तक पहुंचते हैं और जिसे पढ़ने पढ़ने और लिखने की संस्कृति को बढ़ावा मिले। कोझिकोड के साहित्यिक परिदृश्य की जीवंतता इसके सांस्कृतिक और साहित्यिक कार्यक्रमों द्वारा भी उजागर होती है। शहर में कई पुस्तक मेले, साहित्यिक उत्सव और लेखक सम्मेलन आयोजित किए जाते हैं, जो साहित्य के प्रति उत्साही लोगों के लिए लेखकों और उनके कार्यों से जुड़ने के लिए मंच प्रदान करते हैं। ये कार्यक्रम बौद्धिक आदान प्रदान और रचनात्मक बौद्धिक प्रोत्साहित रचनात्मकता प्रोत्साहित कर पाठकों और लेखकों के बीच समुदाय की भावना को बढ़ावा देते हैं। ऐसे कार्यक्रम न केवल साहित्य के प्रति जागरूकता बढ़ाते हैं, बल्कि शहर के सांस्कृतिक पर्यटन में भी योगदान देते हैं। ये कार्यक्रम सुनिश्चित करते हैं कि साहित्य सभी क्षेत्रों के लोगों के लिए सुलभ हो, समावेशिता और सांस्कृतिक भागीदारी को बढ़ावा दें। साहित्यिक गतिविधियों में आप देखते हैं स्थानीय समुदायों की भागीदारी मौखिक परंपरा और परंपराओं, लोक कथाओं को संरक्षित करने में भी मदद करती है और साहित्यिक समाज के लिए एक दर्पण के रूप में कार्य करता है, जो इसके मूल्यों और संघर्षों और आकांक्षाओं को दर्शाता है। साहित्य जीवन को समृद्ध बनाता है, दृष्टिकोण को व्यापक बनाता है और सहानुभूति पैदा करता है। साहित्य एक अधिक समावेशी और समझदार समाज का मार्ग प्रशस्त करता है। किसी भी समाज की सांस्कृतिक और बौद्धिक समृद्धि के लिए साहित्य के प्रति प्रेम को बढ़ावा देने और बनाए रखने के लिए सामूहिक प्रयास आवश्यक है। कोझिकोड का साहित्य के प्रति अपार प्रेम देश और दुनिया के लिए एक मिसाल है। हर शहर और गांव को साहित्य के प्रति ऐसा ही जुनून पैदा करना चाहिए ताकि पढ़ने की संस्कृति विकसित हो सके और इसके लिए पुस्तकालयों की स्थापना, पुस्तक मेले का आयोजन, स्थानीय लेखकों को समर्थन देना महत्वपूर्ण है। या आप लोग देखिए टिप्पणियां रहती हैं, देखना हुआ करे तो देख लिया करिए, पढ़ना हुआ करे तो। अब देखिए अनियमितताएं रोकने के लिए सख्त कानून। इस समय आप देखिए देश भर से, हर राज्य से इस तरह की खबरें आ रही, पेपर लीक मामले हो रहे हैं। तो सरकार परीक्षाओं की शुचिता सुनिश्चित करने और छात्रों के हितों की रक्षा के लिए कई कदम उठा रही है। और इसी क्रम क्रम में केंद्र सरकार ने प्रतियोगी परीक्षाओं में कदाचार और अनियमितताओं पर अंकुश लगाने के लिए लोक परीक्षा अनुचित साधनों का निवारण अधिनियम 2024 की अधिसूचना जारी कर दी है। एक बात आप लोगों को और बता दूं यहाँ, जब आप लोग सर सह सरकार की तरफ से पहल के रूप में लिखते हैं ना, तो इन कानूनों का उल्लेख आप लोग जरूर कर दिया करिएगा। तो हाल ही में कई परीक्षाओं में कथित अनियमितताओं को लेकर खड़े हुए विवाद के बीच केंद्र सरकार ने इस कानून को लागू कर दिया है। और आप देखिए सरकार का यह कदम महत्वपूर्ण है। अच्छी बात यह है कि इस अधिनियम में परीक्षा पत्र लीक करने के लिए जिम्मेदार लोगों के लिए कठोर सजा का प्रावधान किया गया है। उम्मीद की जा रही है कि यह कानून पेपर लीक माफिया पर शिकंजा कसने में काफी हद तक कारगर साबित होगा। उल्लेखनीय है कि पिछले कुछ वर्षों में प्रश्न पत्र लीक की घटनाओं ने परीक्षा प्रक्रियाओं को बाधित किया है। और आप देखिए इससे इससे सरकारी नौकरी पाने के इच्छुक लाखों युवा प्रभावित हुए हैं और युवा राष्ट्र एवं समाज की प्रगति के प्रति प्रमुख इंजन होते हैं। उनके हितों का प्रमुखता से ध्यान रखना जाना आवश्यक है। लिहाजा भर्ती प्रक्रिया में पारदर्शिता के लिए ठोस प्रयास करना सरकार की प्राथमिकताएं होनी चाहिए। और वस्तुतः समय समय पर देश में किसी न किसी क्षेत्र में सरकारी भर्तियों में अनियमितताएं बरते जाने की खबरें आती रहती हैं। और इस प्रकार के प्रकरणों ने जहां एक और प्रतियोगी परीक्षाओं को आयोजित कराने वाले आयोगों की विश्वसनीयता पर प्रश्न चिन्ह लगाया, वहीं आप देखिए दूसरी ओर छात्रों में निराशा व गुस्से का संचार भी किया है। अब उनका मनोबल भी कम होता है छात्रों का। इस प्रकार की घटनाओं ने कई नैतिक प्रश्नों को जन्म दिया, जिस पर विमर्श किया जाना आवश्यक प्रतीत होता है। और राजनीतिक दलों और सत्ता पक्ष के जिम्मेदार लोगों की भर्ती प्रक्रिया में परोक्ष हस्तक्षेप की प्रवृत्ति के चलते आम जनता में यह भरोसा बन चला है कि बिना सिफारिश के सरकारी नौकरी नहीं मिलती है। किसी भी विभाग में रिश्वत देकर नौकरी हासिल करने वालों से वैसी ईमानदारी की आशा नहीं की जा सकती है जैसी अपने परिश्रम के बल पर नौकरी हासिल करने वालों से। हालांकि यह आवश्यक नहीं है कि रिश्वत देकर भर्ती होने वाले ही अनियमितताएं करें, लेकिन इसकी आशंका तो बढ़ ही जाती है। अब आप देखिए, नॉर्मल सी बात है, जो अगर खर्च कर रहा है दस बीस लाख रुपए नौकरी के लिए दे रहा है, तो पहले तो वो दस बीस लाख निकालने की पूरी कोशिश करेगा। ऐसा कई बार देखा गया कि प्रतियोगी परीक्षाओं में धांधली और भ्रष्टाचार के आप देखेंगे विरुद्ध बोलने वाले छात्र छात्रों की बात सुनने के बजाय उन पर लाठियां बरसाई जाती हैं। लेकिन हम, हमें यह समझने की जरूरत है कि आखिर इस देश इस तरह की धांधली और भ्रष्टाचार की घटनाएं होती ही क्यों हैं। पहली बात है, आज इन भर्तियों में नेताओं, मंत्रियों, अधिकारियों और शिक्षा माफिया और बड़े कोचिंग संस्थानों का एक पूरा तंत्र सक्रिय रहता है। हाल के वर्षों में एसएससी की परीक्षाएं, परीक्षाओं की भर्ती में भी भ्रष्टाचार के मामले कई बड़ी कोचिंग संस्थानों के नाम सामने आ चुके हैं। दूसरी बात, अक्सर परीक्षाओं के पर्चों को सरकारी प्रेस से छपवाने की जगह प्राइवेट एजेंसियों से छपवाया जाता है। कई परीक्षाओं में पर्चा लीक होने में प्राइवेट प्रिंटिंग प्रेस की भागीदारी भी सामने आ चुकी है। और जाहिर है कि आप देखें सत्ता के पूरे तंत्र की मिली भगत के बिना परीक्षाओं में बड़े स्तर पर आप देखेंगे कि भ्रष्टाचार, धांधली या फिर परीक्षा लीक कराने जैसी घटनाएं संभव नहीं है। तीसरी बार सरकारी नौकरियों में सामाजिक सुरक्षा की वजह से युवाओं की एक बहुत बड़ी तादाद इन परीक्षाओं की तैयारी करती है और जिनके पास आप देखते हैं कि जिनके पास पैसा, पैरवी आदि है, वे इन परीक्षाओं में हर संभव तरीके से सेंध लगाकर अपने लिए एक पद हासिल कर लेना चाहते हैं। यह स्पष्ट है कि लाखों रुपए खर्च करके किसी परीक्षा का पर्चा खरीद पाना किसी भी आम छात्र के बस की बात नहीं है। वास्तव में पर्चा लीक, धांधली या भ्रष्टाचार आदि रोजगार के संकट की एक अभिव्यक्ति मान सकते हैं। असल में कुछ संपन्न लोगों के बच्चों को नौकरियां दिलाने की प्रवृत्ति के चलते ऐसे बहुत सारे योग्य विद्यार्थियों को उनका हक नहीं मिल पाता है जो सचमुच उसके हकदार थे और इस तरह भी इस तरह पैसे के बल पर सरकारी महकर्मों में अयोग्य लोगों की फौज जमा होती जाती है और जिसका असर सरकारी कामकाज पर पड़ता है। इसके चलते भ्रष्टाचार पर काबू पाना भी कठिन बना रहता है। सवाल है कि बार बार की ऐसी घटनाओं के बावजूद सरकारों को अब परीक्षाओं के आयोजन से जुड़े अपने तंत्र को दुरुस्त करने की जरूरत क्यों महसूस नहीं होती है। परीक्षा की शुचिता बनाए रखने के लिए निष्पक्ष जांच जरूरी है, अन्यथा आप देखिए छात्रों का व्यवस्था से भरोसा उठ जाता है। नीति नियंताओं को सोचना चाहिए कि इन्हें अव्यवस्था व अनियमितताओं के चलते हर साल लाखों छात्र पढ़ाई व नौकरी के लिए लगातार विदेश जा रहे हैं। भारतीय प्रतिभाओं व धन का बाहर जाना देश के हित में कदापि नहीं हो सकता है। ये आप देखिए व्यवस्था में परिवर्तन की दरकार। ये सरकार को सर्वप्रथम चयन प्रक्रिया में ही आमूलचूल परिवर्तन करना होगा और एक ऐसी पारदर्शी व्यवस्था बनानी होगी और जिससे भ्रष्ट लोगों को किसी भी प्रकार के पद पर तैनात होने से रोका जा सके। कोई भी परीक्षा महज मजाक बनकर ना रह जाए और मसलन इस किसी भी पेपर की पेंटिंग व परीक्षा आयोजित कराना में निजी कंपनियों को ठेके ठेके कड़ी शर्तों पर दिए जाएं। यह सुनिश्चित किया जाए कि एक भी पेपर लीक होने की दशा में पूरी परीक्षा एवं परीक्षार्थियों का खर्च खर्चा उनसे वसूला जाए। विभिन्न विभागों को स्वच्छ व पारदर्शी परीक्षा करवाने हेतु आईसीटी तकनीक पर आधारित परीक्षा प्रणाली विकसित किए जाने की आवश्यकता है। कंप्यूटर आधारित टेस्ट के लिए विश्वसनीय प्रतिष्ठित कंपनियों को हायर करने का साथ के साथ साथ परीक्षा संबंधी अनियमितताओं के लिए सख्त से सख्त सजा का प्रावधान किया जाना चाहिए वह इससे फास्ट ट्रैक अदालतों के माध्यम से निपटाया जाना चाहिए। और इसके अलावा एक स्वतंत्र जांच एजेंसी गठित होनी चाहिए जो समय समय पर परीक्षा प्रणाली की जांच कर इसकी खामियों को उजागर करे और सुधार हेतु उपाय सुझाए। देखिए, जब भी आप लोग इस तरह के मुद्दे पर, टॉपिक पर कुछ लिख रहे हैं तो क्यों लीक हो रहे हैं, क्या वजह है, उनके बारे में भी बता दिया करिएगा और सरकार की तरफ से क्या पहलें की जा रही हैं इन्हें रोकने के लिए, उन्हें भी बता दिया करिएगा। आपकी तरफ से क्या सुझाव हो सकते हैं उस पर भी बात कर लिया करिएगा, ठीक है। परीक्षा में तकनीक के दुरुपयोग की बढ़ती चिंता। हालिया आयोजित नीट परीक्षा में अभ्यर्थियों को मिले ग्रेस ग्रेस मार्क्स, प्रश्न पत्र लीक का आरोप और संदिग्ध अनियमितताओं के बाद राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी द्वारा हाल ही में यूजीसी नेट परीक्षा भी रद्द करने के बाद राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी सवालों के घेरे में है। आप सोचिए कि जिस परीक्षा एजेंसी की स्थापना 2017 में एनटीए की स्थापना इसीलिए की गई थी कि निष्पक्ष तरीके से एक तरह से जांच हो, लेकिन वही सवालों के घेरे में है। और आप देखते हैं कि सवाल यह है कि जिस एजेंसी का गठन परीक्षा में भरोसा बढ़ाने के लिए किया गया, उसकी विश्वसनीयता खत्म होने के लिए कौन जिम्मेदार है? यदि एनटीए परीक्षा करवाने में असफल साबित हो रही है तो उसे कौन ठीक करेगा? और सबसे चिंताजनक पहलू यह है कि नकल के ये प्रयास बहुत संगठित अत्याधुनिक तकनीक के उपयोग से किए जा रहे हैं और इनमें आप देखिए उच्च स्तर के लोगों की भूमिका भी संदेह के घेरे में है। चिंता इस बात की भी है कि परीक्षा तंत्र में सेंध लगाते हुए नकल गिरोह न केवल पर्चे आउट करा रहा है, बल्कि मूल की जगह किसी अन्य परीक्षाओं को भी बैठाने की जरूरत कर रहे हैं। देखा जाए तो शिक्षा का संपूर्ण क्षेत्र ही भ्रष्टाचार का शिकार होता जा रहा है। प्रतिभाशाली छात्रों का भविष्य खतरे में दिखाई देने लगा है और बार बार परीक्षाओं में नकल होना, परीक्षा में धांधली की खबरें और उनका उत्साह और मनोबल तोड़ती है। नकल के लिए प्रौद्योगिकी का बढ़ता उपयोग भी चिंता का एक विषय है, जिसमें प्रतिरूपण, हैकिंग और परीक्षा के दौरान इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के उपयोग के मामले आते हैं। इस संदर्भ में जनरेटिव एआई कृत्रिम बुद्धिमत्ता के उपयोग ने नकली पहचान पत्र, चित्र और यहाँ तक कि लिखित सामग्री के निर्माण की इसकी क्षमता के बारे में भी चिंताओं को उठाया है, जिसका उपयोग धोखाधड़ी हेतु किया जा सकता है। जनरेटिव एआई का एआई एक ऐसी तकनीक है, यह नई सामग्री बनाने के लिए एल्गोरिदम का उपयोग करती है, जो मानव जनित सामग्री, क्षेत्रों, छवियों, पाठ और यहाँ तक कि ध्वनि की नकल करती हैं, जबकि इस तकनीक के कई वैध उपयोग भी हैं। इसका दुरुपयोग नकली पहचान सामग्री बनाने के लिए भी किया जा सकता है, जिसका उपयोग धोखाधड़ी हेतु किया जा, जाता है और इसलिए प्रौद्योगिकी की प्रगति के रूप में अधिकारियों और सरकारों के लिए यह महत्वपूर्ण है कि वे नवीनतम विकास के साथ चलें और इसके दुरुपयोग को रोकने के उपयोग उपायों को लागू करें। पेपर लीक समस्या सामान्य परिवारों के लिए अभिशाप जैसा है। उनके बच्चे बड़ी मेहनत से परीक्षा की तैयारी करते हैं और जब परीक्षा देकर आते हैं तो पता चलता है कि पेपर लीक हो गया है। आप घर नहीं पहुंच पाते हैं, उससे मालूम चल जाता है कि आप पेपर लीक हो गया और इससे बच्चों की मेहनत पर पानी तो फिर ही जाता है, उनका हौसला भी टूट जाता है, मनोबल। केवल बच्चों का हौसला नहीं टूटता है, उनके जैसे उनके जैसे अभिभावक का भी मनोबल प्रभावित होता है। और कई परिजन लोग लेकर बच्चों की पढ़ाई कराते हैं लोन लेकर, लेकिन मेधावी बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है। तकनीक का जैसे जैसे अधिक उपयोग होने लगा है, देश के विभिन्न राज्यों के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं पेपर लीक हुए बिना कराने की चुनौती भी बढ़ गई है। और आप देखिए तमाम प्रयासों के बावजूद भर्ती परीक्षाओं में सेंध की खबरें न केवल सरकारी एजेंसियों की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़े करती हैं, बल्कि इनमें बैठ बैठ रहे लाखों युवाओं को अपने भविष्य को लेकर चिंतित भी करते हैं। भर्ती परीक्षाओं के समूचे सिस्टम को ऐसा बनाने की जरूरत है कि ताकि उसमें सेंध नहीं लगाई जा सके। पेपर लीक की अधिकांश घटनाएं भर्ती एजेंसियों के कर्मचारी और प्रिंटिंग प्रेस से जुड़े लोगों की मिलीभगत से होती है। इन पर नए कानून के अनुरूप सख्त कार्रवाई होनी होगी तो संगठित गिरोह नहीं पनप सकेंगे। सभी राज्यों को अपने अपनी भर्ती परीक्षाओं को चाक चौबंद बनाने के लिए नए केंद्रीय कानून के अनुरूप अपने यहाँ सख्त प्रभावी कानून बनाने पर ध्यान देना होगा।
अच्छा आर्टिकल लिखा गया editorial editorial इस तरह के देखिए होना चाहिए। ये आपके UPSC की डिमांड, सिविल सर्विस एग्जाम की डिमांड के हिसाब से लिखे जाते हैं, उस लेवल के रहते हैं। नेकी कर इंटरनेट मीडिया पर डाल, खरी खरी तंज कसा जा रहा है, ये राजनीति की बातें हो रही हैं। चलिए पढ़ना हो तो पढ़ सकते हैं, इसकी पीडीएफ आपको एजुकेशन सर्कल प्लेटफॉर्म है ना, वहाँ मिल जाएगी, वहाँ से जाकर आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं। ठीक है, और कोई आपका सवाल हो तो बताइए आप लोग, सुझाव। एक मुझे जनसत्ता का आर्टिकल भी बड़ा अच्छा लगता है, बड़ा अच्छा लिखा भी जाता है। भूखमरी के आगोश में पलता बचपन, और इस तरह के टॉपिक से आप देखिए आपको प्रीलिम्स में भी क्वेश्चंस पूछ लेता है और मुख्य परीक्षा में भी, और आपका निबंध भी आ जाता है। कहने को तो दुनिया आधुनिक हो चुकी है, लेकिन सामाजिक मूल्यों का पतन साफ देखा जा सकता है। दुनिया में एक तरह तरफ जहां अन्न की बर्बादी अपने चरम पर पहुंच गई है, तो दूसरी तरफ भूख और कुपोषण गंभीर समस्या बनती जा रही है। संयुक्त राष्ट्र बाल कोष की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में पाँच वर्ष से कम आयु के सत्ताईस फीसदी यानी करीब अठारह करोड़ बच्चे गंभीर खाद्य संकट का सामना कर रहे हैं। पर्याप्त भोजन की कमी से बच्चों का शारीरिक और मानसिक विकास नहीं हो पा रहा है और दुनिया का हर चार में से एक बच्चा युद्ध, वैश्विक अशांति, असमानता, गरीबी और जलवायु संकट की वजह से गंभीर खाद्य संकट का सामना कर रहा है। और हाल ही में आप देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के महानिदेशक गिलबर्ट होंगबो ने कहा कि भूख मिटाने के लिए दुनिया भर में करोड़ों बच्चों की स्कूल के बजाय मजदूरी के लिए भेजा जा रहा है। यहाँ तक कि उन्हें गलत कामों के लिए भी मजबूर किया जा रहा है। दुनिया के लगभग सोलह करोड़ बच्चे ऐसे हालात में संघर्ष कर रहे हैं। देखिए आईएलओ की बात करें तो इसके बारे में भी याद रखिएगा, इनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस तरह के संगठनों से। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहा हूँ मैं। इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ, जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा। ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में इसकी स्थापना हुई थी। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की खाद्य बर्बादी सूचकांक 2024 रिपोर्ट के अनुसार पिछले एक वर्ष में एक दशमलव जीरो पाँच अरब टन भोजन बर्बाद हो गया, जिनमें से करीब बीस फीसदी खाद्य कूड़े में फेंक दिया गया। इसे आप लोग इस रिपोर्ट का भी उल्लेख कर सकते हैं अपने आंसर में और अपने निबंध में। बाजार में उपलब्ध खाद्य उत्पादों का लगभग पांचवा हिस्सा बर्बाद कर दिया जाता है। वहीं संयुक्त राष्ट्र की एक रिपोर्ट के मुताबिक प्रतिवर्ष सबसे ज़्यादा तिरसठ दशमलव एक करोड़ टन यानी लगभग साठ फीसदी भोजन घरों में बर्बाद चला जाता है। और देखिए जब आप, आप लोग भुखमरी पर, गरीबी पर आप लोग निबंध लिख रहे हैं ना, तो इनका उल्लेख जरूर किया करिएगा।
एक तरफ जहां लाखों लोग भूख पेट भूखे पेट सोने को मजबूर हैं, वहीं दुनिया के सबसे संपन्न परिवारों में आप देखते हैं कि हर व्यक्ति दो क्विंटल भोजन हर वर्ष बर्बाद कर रहा है। अन्न की तरह यह बर्बादी अब वैश्विक त्रासदी बनती जा रही है और यहाँ तक कि जलवायु परिवर्तन जैव विविधता के नुकसान का भी सबक बन रही है। भोजन की यह बर्बादी संपन्न ही नहीं है, पिछड़े देशों में भी समान रूप से देखी जा सकती है। उच्च उच्च मध्यम और निम्न मध्यम आय वाले देशों के बीच प्रति व्यक्ति वार्षिक खाद्य और अपशिष्ट दर में केवल सात किलोग्राम का फर्क देखा गया है, लेकिन शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में भी के बीच इस बर्बादी की मात्रा बहुत अलग है। मध्यम आय वाले देशों में ग्रामीण आबादी अपेक्षाकृत कम भोजन बर्बाद करती है और संयुक्त राष्ट्र की कोशिश है कि भोजन की बर्बादी 2030 तक 50 फीसदी कम की जाए। अकेले भारत में आप देखिए अड़सठ लाख बच्चे भूखे पेट सोने को मजबूर हैं और यह संख्या सूडान, माली जैसे देशों से भी ज़्यादा है। वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2023 के मुताबिक इस त्रासदी की जद में आए काम पर जाने वाले बच्चे और किशोर ही नहीं बल्कि छः से ग्यारह माह के तीस फीसदी और बारह से आप देखिए सत्रह माह के तेरह फीसदी, अठारह से तेईस माह के अट्ठारह फीसदी शिशु भी शुमार हैं। इस बीच हमारे देश में अल्प पोषण व्यापकता चौदह दशमलव छः प्रतिशत से बढ़कर सोलह दशमलव तीन परसेंट हो चुकी है। ऐसे में आप देखिए कुपोषित बच्चों की निगरानी और उन्हें इस जटिल हालात से उबारने के लिए कोई व्यापक नीति बनाना भी सरकारों के लिए बेहद चुनौतीपूर्ण हो चुका है। आंकड़ों के मुताबिक हमारे देश में लगभग साठ फीसदी बच्चे दुग्ध आदि पोषक आहार से वंचित रह जाते हैं। संविधान का अनुच्छेद 21 सभी को निर्बाध जीवन जीने की आज़ादी देता है, संविधान का भाग तीन। और बच्चे किसी भी देश का भविष्य होते हैं। इसके लिए आप देखते हैं कि संविधान बच्चों को को कई अधिकार भी देता है, पर बच्चे वोट बैंक की राजनीति का हिस्सा नहीं होते हैं। शायद इसलिए बच्चे सरकार की प्राथमिकता में नहीं आते, ना ही उनके लिए बनाई गई नीतियों का उचित तरीके से क्रियान्वयन किया जाता है। और भुखमरी कुपोषण की सबसे सबसे बड़ी वजह आर्थिक असमानता, निर्धनता और महंगाई है। आज आबादी का एक बड़ा हिस्सा खाद्य पदार्थ और स्वच्छ पेयजल से वंचित होता जा रहा है और इसकी बड़ी वजह सरकारी योजनाओं और नीतियों का समुचित क्रियान्वयन ना हो पाना है। विश्व में युद्ध और सूखा, बाढ़, भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदाओं ने भी इसे जटिल बना दिया है। कृषि गतिविधियां छिन्न भिन्न हो रही हैं, खाद्य उत्पादन का आसन आसमान आसमान वितरण हो रहा है। भारत में गरीबी और बाल श्रम के खतरनाक नतीजे बच्चों के शोषण के रूप में सामने आ रहे हैं। रूस यूक्रेन युद्ध के बाद से दुनिया में गेहूं का सरकारी भंडार भंडारण कम हो रहा है। भारत में ही पिछले एक साल में गेहूं का दाम आठ फीसदी तक बढ़ गया है। भारत जैसे कृषि प्रधान देश में अनाज की पर्याप्त खरीद खरीदी नहीं हो पा रही है और जबकि सरकार मुफ्त अनाज योजना बीपीएल धारकों को कम कीमत पर अनाज उपलब्ध कराने की योजना चला रही है। ऐसे में यह भूख देश और समाज के लिए काफ़ी महंगी पड़ने वाली है। और एक रिपोर्ट के मुताबिक आप देखिए 2022 के मुकाबले 2023 में दो करोड़ चालीस लाख लोगों ने भुखमरी का सामना किया है। इसके पीछे बड़ी वजह सूडान और गाजा जैसे क्षेत्रों में खाद्य सुरक्षा में आई भारी गिरावट भी है। जो देश यूक्रेन और संघर्ष की मार, संघर्ष की मार झेल रहे हैं, वहाँ भुखमरी से हालत बिगड़ते जा रहे हैं। दक्षिण सूडान में करीब उन्यासी हज़ार लोग ऐसे हैं जो भुखमरी के पांचवें चरण में पहुंच गए हैं। जलवायु परिवर्तन भी भुखमरी बढ़ाने के अहम भूमिका निभा रहा है, ये भी बता दिया करिएगा। अल नीनो 2024 में अपने चरम पर है, जिसका सीधा प्रभाव खाद्य सुरक्षा पर पड़ा है और इसके कारण पूर्वी और दक्षिणी अफ्रीका में कम बारिश और बाढ़ जैसे हालात पैदा हुए। अल नीनो दक्षिण अफ्रीका में आए भयंकर सूखे की एक बड़ी वजह रहा है। अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन ऑक्सफैम की एक रिपोर्ट के रपट के अनुसार इस सूखे के कारण इस इलाके में दो करोड़ चालीस लाख लोगों को भुखमरी, पानी की कमी और कुपोषण का सामना करना पड़ पड़ा है। और सीधी सी बात कि भूख की कोई सीमा, कोई सरहद नहीं होती है, यह बच्चों पर भी कोई रहम नहीं करती है। दुनिया में हर पाँच में से एक बच्चा कुपोषण का शिकार है। इसका अर्थ है कि बच्चों को उचित आहार नहीं मिल पा रहा है। यह सिर्फ स्वास्थ्य संकट नहीं बल्कि आप देखिए संकेत है कि हम अपने समाज और मानवता के प्रति कर्तव्यों को निभाने में विफल हो रहे हैं। बच्चे भूख से बिलख रहे हैं, माता पिता नहीं बल्कि व्यवस्था की विफलता है। बच्चों को भूख से बचाना है तो सभी देशों को साथ मिलकर प्रयास करने होंगे। बच्चे स्वस्थ समाज, ये समाज की आप देखते हैं कि नींव है, जब नींव ही कमज़ोर हो जाएगी तो फिर आप देखते हैं कि समाज कैसे आगे बढ़ेगा। एक तरफ तो दुनिया भर में अर्थव्यवस्था के चमकते आंकड़े, विकास और तरक्की के बड़े बड़े दावे कर रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ आप देखिए अठहत्तर दशमलव तीन करोड़ लोगों को यह तक खबर नहीं है कि उनको उनको अगला भोजन मिलेगा भी या नहीं। यह कैसा विकास है। तो इस तरह से आप देखेंगे ये है आज के संपादकीय पाठ की कहानी। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आपको कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग ज़रूर बता सकते हैं। धन्यवाद।